Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार में सातवें चरण की पहले फेज़ की भर्ती कंप्लीट हुई, दूसरे फेज़ की भर्ती भी अंतिम दौर में है। बहुत ही जल्द सभी चयनितों को नियुक्ति मिल जाएगा। इसके बाद बिहार में तीसरी भर्ती भी होगी दोस्तों, बिल्कुल तय हो गया है। अगस्त में शिक्षक बहाली की परीक्षा कराई जाएगी। बिहार के अपर मुख्य सचिव के के पाठक, जिन्हें आप यहां पर देख सकते हैं, इन्होंने बोल दिया है कि हम फिर से भर्ती कराने जा रहे हैं और अगस्त में इसका एग्ज़ाम कराया जाएगा 2024 में। मई जून तक विज्ञापन आ जाएगा, उसके बाद आवेदन लिए जाएंगे। अगस्त के अंतिम सप्ताह तक परीक्षा आपकी करा ली जाएगी और उसके बाद फिर नियुक्ति बहुत ही जल्दी मिलेगी। बीपीएससी परीक्षा कराता है, आवेदन लेने के बाद बिल्कुल भी समय नहीं मिलता है, एग्ज़ाम आपका तुरंत हो जाएगा। एग्ज़ाम के बाद तुरंत आज रिजल्ट आया, कल परसों में डीवी और फिर ट्रेनिंग करा के ज्वाइनिंग करा दिया जाता है। तो बहुत बड़ी बहाली एक बार फिर से बिहार में होने जा रही है। काफ़ी पद रिक्त रह गए हैं टीआरई वन और टीआरई टू में, यानी पहले चरण और दूसरे चरण में। साथ ही साथ जो भी नए पद होंगे सबको जोड़कर एक बार फिर से वन टू ट्वेल्थ सब लेवल की भर्ती होने जा रही है। तो बात करेंगे हम लोग यहाँ पर दोस्तों की योग्यता क्या होगी वन टू फाइव का, सिक्स टू एट का, नाइन टेंथ का और इलेवन ट्वेल्थ का। यदि आप इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं या नहीं, तो लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले वन टू फाइव की बात करते हैं, यानी कि पीआरटी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का, ठीक है। तो वन टू फाइव के भी इस बार अच्छे खासे पद होंगे और इस वन टू फाइव की शिक्षक भर्ती के लिए सिर्फ और सिर्फ 24 माह का जो रेगुलर डीएलएड कोर्स है, ठीक है, सिर्फ यही वैलिड होगा अगली प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। ना ही एनआईओएस डीएलएड वाले फ्रेश रिक्रूटमेंट में आवेदन कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट आदेश आ चुका है और बीएड भी प्राइमरी से बाहर हो चुका है। तो बिल्कुल आपको क्लियर होना चाहिए कि वन टू फाइव के लिए 24 मंथ का जिन्होंने रेगुलर डीएलएड किया है, ठीक है, डीएलएड यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, यदि आप इसे बीटीसी के नाम से जानते हैं तो वो भी सेम चीज़ है। कई राज्यों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, लेकिन 24 माह का यदि डीएलएड कोर्स है वही अभ्यर्थी सिर्फ अब वन टू फाइव के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। ट्वेल्थ आपका होना चाहिए और आपका डीएलएड होना चाहिए, आप एलिजिबल रहेंगे। जिन्होंने ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड किया है वो भी एलिजिबल रहेंगे और आप सी टेट का पेपर वन पास होने चाहिए, ठीक है। तो सी टेट या बिहार का जो टेट होता है, यदि आप पहले बिहार टेट पेपर वन पास हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। अब तो नया बिहार टेट हो नहीं रहा है, तो यदि आप सी टेट पेपर वन पास हैं तो भी आप बिहार में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं, आप पूरी तरीके से एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। तो ये हो गया वन टू फाइव के लिए। यहाँ पर किसी भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, किसी भी स्पेशल विषय की आवश्यकता नहीं होती है। अब बात करते हैं सिक्स टू एट का। तो सिक्स टू एट में दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि डीएलएड भी एलिजिबल होता है, ठीक है, डीएलएड भी एलिजिबल होता है, लेकिन यहाँ पर ग्रेजुएशन कंपलसरी है। जो ट्वेल्थ के बाद डीएलएड की होंगे वो एलिजिबल नहीं रहेंगे सिक्स टू एट में। तो ग्रेजुएशन और 24 मंथ का डीएलएड रेगुलर वाला यदि आपने किया है तो आप एलिजिबल रहेंगे। सी टेट का पेपर टू आप पास होने चाहिए या बिहार का पेपर टू बिहार टेट वाला, ठीक है। तो ये हुआ। साथ ही साथ सिक्स टू एट में बीएड भी एलिजिबल रहता है, तो बीएड भी वैलिड रहेगा पूरी तरीके से। यदि आप बीएड किए हैं और सी टेट पेपर टू पास हैं तो आप सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल हैं। N I S D El Ed ना वन टू फाइव में एलिजिबल रहेगा और ना ही अब सिक्स टू एट में एलिजिबल रहेगा भविष्य की किसी भी भर्ती में, ठीक है। तो ये रहा सिक्स टू एट को लेकर। एक बात आप और यहाँ पर समझिएगा कि सिक्स टू एट में भर्ती विषयवार होती है, जैसे मैथ साइंस का, एसएसटी का और विषय में हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत और उर्दू का, ठीक है। तो आपका ग्रेजुएशन उसी फील्ड में होना चाहिए। तो आपका ग्रेजुएशन यदि सामाजिक विज्ञान विषयों से है तो आप उससे आवेदन करेंगे। मैथ साइंस से हैं, बीटेक वाले छात्र भी एलिजिबल हैं सिक्स टू एट में बिहार में, तो आप मैथ साइंस से आवेदन कर सकते हैं। जो लोग भाषा पढ़े हैं अपने ग्रेजुएशन में, बीए वगैरह में, यदि आपका बीए हिंदी में है, इंग्लिश में है, तो आप अपने संबंधित भाषा से आवेदन करेंगे। तो सिक्स टू एट में ग्रेजुएशन का विषय देखा जाता है, कोई ज़्यादा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं है कि इंटर में ये हो, ग्रेजुएशन में ये हो, बस आपका ग्रेजुएशन उसी फील्ड में होना चाहिए। अब बात करें नाइन टेंथ की, जिसे बिहार में माध्यमिक कहा जाता है, माध्यमिक शिक्षक भर्ती, उत्तर प्रदेश में जिसे टीजीटी कहा जाता है, अन्य राज्यों में भी टीजीटी कहा जाता है। आप सिंपल नाइन टेंथ का शिक्षक समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि नाइन टेंथ में यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास एस्टेट पास होना चाहिए। एस्टेट का पेपर वन यदि आप एग्ज़ाम दिए हैं, पास हैं, तो आप माध्यमिक विद्यालय के शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अब एस्टेट कौन दे सकता है? कोई भी छात्र, बिहार का हो, अदर स्टेट का हो, अदर स्टेट वाले भी एस्टेट का फॉर्म भर सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय एस्टेट के लिए आवेदन हो रहे हैं, तो आप एस्टेट का फॉर्म भर के एस्टेट एग्ज़ाम पहले क्वालिफाई कर लीजिए, उसके बाद जब अगस्त में भर्ती आएगी तो आप फिर शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। एस्टेट की योग्यता क्या है? तो यहाँ पर सिर्फ बीएड चलेगा, ठीक है। ग्रेजुएशन प्लस बीएड वाले अभ्यर्थी एस्टेट पेपर वन दे सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो टीजीटी की एलिजिबिलिटी होती है वही एस्टेट का भी एलिजिबिलिटी है। पहले आपको एस्टेट देना होगा, उसके बाद ही आप माध्यमिक में आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है, तो एस्टेट आप उसी विषय से दे सकते हैं जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा, ठीक है। डीएलएड, बीटीसी वगैरह यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहता है, तो ये आपको बिल्कुल क्लियर समझना होगा। जिस विषय से आप एस्टेट देंगे उसी विषय से आप जब भर्ती आएगी तो नाइन टेंथ में आप आवेदन करेंगे। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं ग्यारहवीं बारहवीं के अभ्यर्थियों के लिए उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती के लिए। यहाँ पर भी सेम चीज़ है, आपको एस्टेट देना होगा, एस्टेट का पेपर टू, ठीक है।
एस्टेट पेपर वन होता है नाइन टेंथ का शिक्षक बनने के लिए, एस्टेट पेपर टू होता है अलेवन ट्वेल्थ का शिक्षक बनने के लिए, पीजीटी आप इसे कह सकते हैं। ठीक है, तो एस्टेट पेपर टू की एलिजिबिलिटी क्या है? तो यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा जाएगा। Post graduation PG plus BEd आपका है तो आप एस्टेट पेपर टू के लिए आवेदन कर सकते हैं। जिस विषय से आपका पीजी होगा आप उसी विषय से एस्टेट का पेपर देंगे, ठीक, पेपर टू। और फिर यदि आप पास कर लेते हैं तो जब भी भर्ती आती है ग्यारहवीं बारहवीं की तो आप उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आप समझिएगा कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए सीटेट चाहिए। वन टू फाइव में CTET paper one, six to eight में CTET paper two. Nine tenth के लिए एस्टेट जरूरी है, यहाँ पर सीटेट की आवश्यकता नहीं है, आपने किया हो ना किया हो कोई भी मतलब नहीं है, एस्टेट बिल्कुल जरूरी है। ठीक है, तो एस्टेट पेपर वन आपका होना चाहिए नाइन टेंथ के लिए, एस्टेट पेपर टू होना चाहिए ग्यारहवीं बारहवीं के लिए। और इस समय एस्टेट के लिए आवेदन हो रहे हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप फॉर्म भर लीजिए जल्द से जल्द, ज़्यादा समय अब है नहीं लास्ट डेट में। फिर बाद में आप पछताएंगे कि हमको पता ही नहीं था, सर आपने बताया नहीं, हमने स्टेट का एग्ज़ाम ही नहीं दिया, हम कैसे आवेदन करें। तो बाद में फिर कुछ नहीं हो सकता। ये जो समय है काफ़ी क्रूशियल है और इसी समय आपको स्टेप लेने होंगे। काफ़ी अच्छे खासे पदों पर अगली भी भर्ती होगी, तो आप इसके लिए लग जाइए। सीटेट का एग्ज़ाम भी इक्कीस जनवरी को होने जा रहा है, तो आप सीटेट देकर परीक्षा पास कर लीजिए, आप one two five six to eight में एलिजिबल हो जाएंगे। और एस्टेट के लिए भी आवेदन हो रहे हैं, ये भी एग्ज़ाम आपका बहुत जल्द हो जाएगा, तो आप एस्टेट पास होते हैं तो आप नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। सभी परीक्षाएं होने जा रही हैं, इसके बाद फिर एक बहुत बड़ी भर्ती होगी बिहार में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी आप सभी लोगों के लिए। यदि आपके मन में अभी भी कोई डाउट है, सवाल है, तो लिखिए कमेंट सेक्शन में, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.